हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से आप सबका आपके यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत अभिनंदन। और आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। बार बार कमेंट करके आप लोग पूछ रहे थे कि जून 2020 एग्जाम के लिए IGNOU के ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म कब भरे जाएंगे। तो आपके लिए खुशखबरी है, जून 2020 एग्जामिनेशन के लिए IGNOU के ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने प्रारंभ हो गए हैं। और आज की इस वीडियो के माध्यम से हम डिटेल में बात करेंगे एग्जामिनेशन सेंटर कैसे पता करें, क्या फीस है, थ्योरी के एग्जाम के लिए क्या फीस रखी गई है, प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए क्या फीस रखी गई है, डेट शीट क्या है, कब कब आपका एग्जाम पड़ेगा, और भी बहुत सारी चीज़ें। एग्जामिनेशन फॉर्म भरते समय आपके पास क्या क्या इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, किस तरह से आप अपने एग्ज़ाम के लिए फीस का भुगतान करेंगे। तो इस तरह से जो भी क्वेरीज आपके मन में है वो सभी क्वेरीज का समाधान इस वीडियो के माध्यम से हम करने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, जिससे आपके जो दूसरे साथी हैं वो लोग भी ये इन्फॉर्मेशन पा सकें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तत्काल सब्सक्राइब कर लें, जिससे IGNOU से संबंधित जो भी इन्फॉर्मेशन है वो पहुंच जाए आपके पास सबसे पहले। तो चलिए देर नहीं करते, प्रारंभ करते हैं आज का वीडियो। तो ये है IGNOU की मेन वेबसाइट और कहां से आपको मिलेगी इन्फॉर्मेशन, या तो आप अलर्ट सेक्शन में चले जाएं, यहाँ पर लिखा हुआ है online submission of examination form for June 2020 term end examination. ये लिंक अभी कुछ दिनों तक यहाँ पे रहेगा, इसके बाद हो सकता है हट जाए, तो बेहतर होगा कि आप रजिस्टर ऑनलाइन के माध्यम से जाएं। यहाँ पे आपको देखिए एग्जामिनेशन टर्म एंड एग्जाम, ये चौथे नंबर पे लिंक दिया हुआ है टर्म एंड एग्जाम, इस पे आप क्लिक करिए। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे एक नए पेज पे आप पहुंच जाएंगे, रीडायरेक्ट कर दिए जाएंगे। फ्रेंड्स, हम पहुंच गए हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन का जो पोर्टल है exam.ignou.ac.in, उसके अंदर, और यहाँ पे लिखा हुआ है guidelines and instructions for submission of online examination form for June 2020। क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, कब से कब तक कितनी फीस आपको देना होगा। तो देखिए, जो ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की प्रक्रिया प्रारंभ हुई है, आज है 11 मार्च 2020 और आज से ही ये जो ऑनलाइन लिंक है एक्टिव हुआ है, प्रारंभ हुआ है, शाम से प्रारंभ हुआ है और 31 मार्च 2020 तक विदाउट लेट फीस आप अपना ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकेंगे। और इस दौरान जो एग्जामिनेशन फॉर्म भरेंगे वहाँ पे जो आपने एग्जामिनेशन सेंटर ऑप्ट किया होगा या करेंगे वो फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पे आपको मिलेगा। जैसे ही उस सेंटर पे सीटें फुल हो जाएंगी फिर आपका जो दूसरा एग्जाम सेंटर है, अल्टरनेट चॉइस है, उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। तो जल्दी से आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरना प्रारंभ करना है। और इसके पहले हमने एक वीडियो बनाया था कि कौन लोग एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं जून 2020 के लिए, उसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहाँ से आप उसको देखिएगा। और इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 1 अप्रैल, जी हाँ, 1 अप्रैल 2020 से 30 अप्रैल 2020 तक लेट फीस के साथ आप एग्जामिनेशन फॉर्म भर पाएंगे और वो लेट फीस होगी 500 रुपये। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है कि जो अभी बचा हुआ समय है, लगभग आपका जो 20-21 दिन का समय है, उसी दौरान आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भर लेना है। वैसे भी लास्ट डेट पे बहुत ज़्यादा रश हो जाता है, इंटरनेट सर्वर पे बहुत ज़्यादा रश हो जाता है और फिर साइट जो है वो हैंग होने लगती है। तो बेहतर होगा कि आप अभी टाइमली अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर लीजिए और लेट फीस का इंतज़ार मत कीजिए, उसमें आपके पैसे भी बचेंगे और आप उस भीड़ से भी बच जाएंगे। और जो तीसरा आपके पास ऑप्शन होगा वो होगा 1 मई से 20 मई तक 1000 रुपये लेट फीस के साथ, लेकिन वो जो एग्जामिनेशन सेंटर अलॉट होंगे वो केवल और केवल रीजनल सेंटर वाले एग्जाम सेंटर मिलेंगे आपको, यानी जो लोकल सेंटर होते हैं, एग्जामिनेशन सेंटर होते हैं, वो मिलेंगे। तो फिलहाल उन सब के बारे में बाद में बात करेंगे। इंपॉर्टेंट ये है कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने प्रारंभ हो गए हैं आज 11 मार्च से। अभी 31 मार्च तक कोई लेट फीस नहीं लगेगी, जो केवल आपकी कोर्स की फीस है 150 रुपये पर पेपर, वही बस लगेगी। 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक 500 रुपये लेट फीस का भुगतान आपको करना होगा और फिर 1 मई से 20 मई तक 1000 रुपये लेट फीस लगेगी। कोर्स फीस के अलावा ये फीस होगी। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पता होना चाहिए एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के पहले, तो जो यूनिवर्सिटी का नाम है, जो IGNOU का नाम है, वो ये है कि जिन पेपर्स के लिए आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरने जा रहे हैं उनके असाइनमेंट आपको अपने स्टडी सेंटर पर टाइमली सबमिट करना है। साथ ही साथ जिस कोर्स के लिए आप एग्जाम फॉर्म भर रहे हैं उसमें आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और वैलिड रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि विद्यार्थियों को जो प्रोग्राम का मैक्सिमम ड्यूरेशन है वो पूरा हो जाता है और उसके बावजूद वो एग्जामिनेशन फॉर्म भरते हैं और बाद में उनका हॉल टिकट जनरेट नहीं होता। तो ये आप इंश्योर कर लें कि आपके ये जो प्रोग्राम की मैक्सिमम वैलिडिटी है वो अभी बची हुई होनी चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको जो ध्यान रखना है, एक तो ये है कि जो एग्जामिनेशन फॉर्म आप भरेंगे उसमें जो आपके थ्योरी के पेपर होंगे उनकी फ़ीस भी 150 रुपये पर पेपर या पर कोर्स है, और प्रैक्टिकल या लैब की जो फीस है वो भी 150 रुपये पर पेपर है। तो दोनों ही फीसों का भुगतान आपको करना है, एक साथ करना है, यानी वन वे आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है। अपने सभी थ्योरी और प्रैक्टिकल के पेपर्स एक ही बार में सेलेक्ट करके एक बार में एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है। कई बार ऐसा होता है कि विद्यार्थी एक बार में 4-5 कोर्स भरते हैं, बाद में उनको ध्यान आता है कि मेरे वो वाले कोर्स छूट गए, फिर वो दोबारा एग्जामिनेशन फॉर्म भरते हैं और फिर उनका हॉल टिकट जनरेट होने में प्रॉब्लम हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में आपको इस चीज़ को इंश्योर करना है कि जो जो आपके पेपर्स हैं उनको आप एक बार में एग्जामिनेशन फॉर्म के माध्यम से भर लीजिए। जब आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर लेंगे तो 72 आवर्स के बाद आपको सर्च ऑप्शन में आपके एग्जामिनेशन फॉर्म का स्टेटस भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो हम डिटेल में एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे और उसमें बताएंगे किस तरह से आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है। और कई बार ऐसी भी स्थिति होगी कि जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे होंगे आपके अकाउंट से पेमेंट हो जाएगा, लेकिन IGNOU के अकाउंट में वो पेमेंट नहीं जाता, या कई बार डबल पेमेंट हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में आपको कहाँ कॉन्टेक्ट करना है उसके लिए ईमेल आईडी यहाँ पे दिया हुआ है, termendexam@ignou.ac.in, ये ईमेल आईडी है, इस पे आपको संपर्क करना होगा अगर आपका डबल पेमेंट हो जाता है उस स्थिति में, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पे डेट शीट का पहले से ही बता दी गई है, कोर्स वाइज डेट शीट बता दी गई है, तो वो भी हम देखेंगे। और एग्जामिनेशन सेंटर्स भी बता दिए गए हैं, कौन कौन से एग्जामिनेशन सेंटर इस बार IGNOU ने बनाए हैं पूरे देश में। जैसा कि आपको पता ही है कि आप पूरे देश में कहीं भी एग्जाम दे सकते हैं, ये IGNOU में फ्लेक्सिबिलिटी है एग्जाम के मामले में, पूरे देश में आप किसी भी एग्जाम सेंटर में बैठ सकते हैं, भले ही आपका रीजनल सेंटर कोई भी हो। आप बॉम्बे रीजनल सेंटर में पढ़ रहे हों, भोपाल रीजनल सेंटर में पढ़ रहे हों, या आप पटना रीजनल सेंटर में पढ़ रहे हों, लेकिन एग्ज़ाम के मामले में आप देश के किसी भी एग्जाम सेंटर में एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस बार IGNOU ने जो एक बहुत अच्छी व्यवस्था की है वो है डेट शीट। आप ऑनलाइन डेट शीट देख सकते हैं और इसके लिए आपको क्या करना है, जब आप इंस्ट्रक्शंस वाले पेज पे जाते हैं तो यहाँ पे एक लिखा हुआ है click here to view program wise date sheet, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप क्लिक करते हैं एक नए पेज पे आप पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पे आपको केवल अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करते हैं, ज़्यादातर विद्यार्थी BAG programme के होते हैं, तो मैं BAG programme यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ से हम प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे। ये मैंने BAG programme select किया और जैसे ही आप ये प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे तो BAG programme में जितने भी कोर्सेस हैं उनकी एग्जामिनेशन की डेट विद सेशन की एग्ज़ाम मॉर्निंग में होगा या इवनिंग में होगा, जैसा कि आपको पता होगा, या आप नए विद्यार्थी हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, IGNOU में जो एग्जामिनेशन होते हैं वो दो शिफ्ट में होते हैं, एक मॉर्निंग शिफ्ट होती है और एक इवनिंग शिफ्ट होती है। जो मॉर्निंग शिफ्ट है वो 10 बजे से प्रारंभ होकर 1 बजे तक चलती है और फिर इसके बाद 2 बजे से 5 बजे तक इवनिंग शिफ्ट होती है। तो जैसे ही आप अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करते हैं, सीधे यहाँ पे आपको उस पर्टिकुलर प्रोग्राम के जितने भी कोर्सेस हैं उनकी डेट शीट आपको मिल जाएगी। तो एक ये अच्छा प्रयास है। पहले बहुत मशक्क़त करनी पड़ती थी, एक एक कोर्स को फाइंड आउट करना पड़ता था। अब इन्होंने इसको कोर्स वाइज कर दिया है, प्रोग्राम वाइज कर दिया है, अगर ये कहें तो बेहतर होगा। तो जिस भी प्रोग्राम की आपको डेट शीट देखना है, बस यहाँ से आपको प्रोग्राम सेलेक्ट करना है और इसके बाद उस प्रोग्राम में जितने भी कोर्सेस हैं उनकी पूरी डेट आपके सामने आ जाएगी। तो ये एक बहुत अच्छा प्रयास रहा है। और एक अच्छी बात है कि अभी इसमें जो थ्योरी की सभी डेट्स आ गई हैं, प्रैक्टिकल्स की आपको सेपरेटली इन्फॉर्म किया जाएगा। तो ये तो डेट शीट के बारे में था। और आइए देखते हैं और क्या नई चीज़ें हैं। इसी तरह से इस बार IGNOU ने फैसिलिटी दी है, आप अपना रीजनल सेंटर सेलेक्ट करिए और उस रीजनल सेंटर के अंतर्गत आपको अगर पता करना है कौन कौन से एग्जाम सेंटर हैं तो वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे मुंबई सेलेक्ट किया और इसके बाद मुंबई रीजनल सेंटर के अंतर्गत जो भी एग्जामिनेशन सेंटर हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कांदीवली है, पनवेल है, बहुत सारे एग्जामिनेशन सेंटर हैं जो मुंबई के अंदर हैं, तो वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। किसी और दूसरे रीजनल सेंटर में आप देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से रीजनल सेंटर का नाम सेलेक्ट करिए और then submit करिए। तो उस पर्टिकुलर रीजनल सेंटर के अंतर्गत जितने भी एग्जामिनेशन सेंटर हैं वो सभी आपको दिख जाएंगे। ये एक बहुत अच्छा प्रयास है, बहुत अच्छा काम है IGNOU का, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा बच्चों को प्रॉब्लम होती थी EXAM सेंटर सर्च करने में। कहीं अगर बाहर के किसी रीजनल सेंटर का EXAM सेंटर देखना हो तो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करनी पड़ती थी। तो अब ये अच्छा हो गया है। अब ये राजस्थान के जयपुर रीजनल सेंटर में जो जो एग्जामिनेशन सेंटर एक्टिव हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, या फिर आप सिटी के बेस पे भी अपना EXAM सेंटर फाइंड आउट कर सकते हैं। पर्टिकुलर किसी सिटी में आपको देखना है कि वहाँ पे कौन कौन से एग्जामिनेशन सेंटर हैं, तो आप वहाँ से उस सिटी को फाइंड आउट करके लिख के प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे भोपाल लिखा और भोपाल के अंतर्गत अगर हमें देखना है कि कौन कौन से एग्ज़ामिनेशन सेंटर इंदौर में हैं, तो फिर आपको उस सिटी के आपको नाम लिखने होंगे और ये फिर वहाँ के EXAM सेंटर आ गए। तो एक ये बहुत अच्छा रहा, इस बार बच्चों के लिए काफ़ी सुविधा हो जाएगी। तो ये दो इम्पोर्टेंट चीज़ें यहाँ से हमें पता चली। सबसे पहले कि डेट शीट आपको इजीली मिल जाएगी, आपके प्रोग्राम के हिसाब से पूरी डेट शीट आ जा रही है। EXAM सेंटर की लिस्ट आप आसानी से एक्सेस कर सकते हैं, अपने रीजनल सेंटर के हिसाब से भी निकाल सकते हैं, या फिर सिटी का अगर नाम आपको पता है तो सिटी के नाम भी लिख करके आप EXAM सेंटर पता कर सकते हैं कि वहाँ पे EXAM सेंटर है या नहीं है। तो फ्रेंड्स, अब ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, मैं नेक्स्ट वीडियो में बाकी चीज़ें कवर करूंगा। दो इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे शेयर करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरते हैं और मान लीजिए आपने कोई पर्टिकुलर एग्जामिनेशन सेंटर ऑप्ट किया और बाद में आपको ऐसा लगता है कि नहीं वो मेरे लिए ठीक नहीं है, मेरे को कोई दूसरा एग्जामिनेशन सेंटर लेना चाहिए, तो इस बार IGNOU ने ये फैसिलिटी दी है कि आप 1 मई से 5 मई यानी इन 5 दिनों के दौरान खुद ही पोर्टल पे जाकर के अपना एग्जामिनेशन सेंटर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद कोई भी रिक्वेस्ट आपकी इंटरटेन नहीं होगी। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, पिछली बार आपको जैसा कि पता है, पिछली बार FST और BSHF 101 के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आए थे, MCQ based exam हुआ था। इस बार एक और कोर्स इस कड़ी में जुड़ गया है, वो है BEVAE 181, जो कि BAG, BCom और BScG programme का कंपलसरी पेपर है। पर्यावरण अध्ययन का जो कंपलसरी पेपर है, इसमें आपका थ्योरी नहीं है, MCQ based exam होगा। तो और भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर करूंगा। और चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में EXAM से संबंधित और भी बहुत सारी चीज़ें, और हम बताएंगे आपको किस तरह से आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, thank you.